In this tutorial I will show you how to create USB and hard drives in Windows 10 and Windows 11 computer. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं new volume D and new volume G, तो किस तरह हम इसको क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि Partition को क्रिएट कर सकते हैं, आज के इस ट्यूटोरियल में कंप्लीटली जानने वाले हैं। तो इसको करने के लिए सबसे पहले हमने माई कंप्यूटर को ओपन करना है, फ्लैश ड्राइव को इंसर्ट करना है और इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसकी स्पेस को चेक कर लेना है। जिसकी भी आपने Partition करनी है, अगर आपने Hard Drive की करनी है तो इसको आपने चेक कर लेना है। तो सिक्सटी फोर जी बी है और यहाँ से हम चेक भी कर सकते हैं कितनी फ्री है। तो आपने इसको ओके करना है। ओके करने के बाद इस बॉक्स को हमने क्लोज़ करना है। जैसे ही हम इस बॉक्स को क्लोज़ कर देंगे, माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करके मैनेज, इसके ऊपर हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही मैनेज करेंगे तो मैनेज का बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। इसको थोड़ा सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद लेफ्ट साइड पर हमने थोड़ी सी सेटिंग करनी है और फाइंड करना है डिस्क मैनेजमेंट। इसको क्लिक करेंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे इसका बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। तो यहाँ पर हमारी Hard Drive और USB है। तो जिसको भी आपने ड्राइव में कन्वर्ट करना है, यानी कि क्रिएट करनी है ड्राइव्स, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इस तमाम ड्राइव को डिलीट कर देंगे और येस के बटन पर क्लिक करेंगे, यानी कि इस वॉल्यूम को हमने डिलीट करना है। अनलोकेटेड, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं अनलोकेटेड है सिक्सटी फोर जी बी। इसके ऊपर वापस हमने राइट क्लिक करना है और न्यू सिंपल वॉल्यूम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। Welcome to the new simple volume wizard और नेक्स्ट करेंगे। बहुत ही सिंपल सा मेथड है न्यू वॉल्यूम को क्रिएट करने का। Twenty five thousand M B is equal to twenty five G B. तो यहाँ पर हमने सिंपल टाइप करना है twenty five thousand M B. तो जैसे ही यानी कि पच्चीस हज़ार एम बी यहाँ पर टाइप कर लेंगे और नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फिर हमने नेक्स्ट करते जाना है। ये यहाँ पर आप अपना, अ, जो ड्राइव, अ, लेटर है इसको भी सेट कर सकते हैं, यानी कि ड्राइव वॉल्यूम जो है इसको सिलेक्ट कर लें, डी कर लें, नेक्स्ट करें। और इसी तरह आपने क्या करना है, एन टी एफ एस इसका फाइल सिस्टम भी आपने सिलेक्ट करना है। तो आपने एन टी एफ एस पर इसको सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट कर देंगे। तो जैसे ही हम इसको नेक्स्ट करेंगे प्रोसेस ऑटोमेटिकली कंटिन्यू रहेगा। यहाँ पर चंद सेकंड वेट करेंगे। न्यू वॉल्यूम जो है वो क्रिएट हो चुका है, यानी कि न्यू वॉल्यूम डी। और लेफ्ट साइड पर हम इसको चेक भी कर सकते हैं न्यू वॉल्यूम डी को। और अनलोकेटेड ड्राइव्स, तो इसको क्या करना है, अनलोकेटेड ड्राइव जो है इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक करेंगे। सेम मेथड रहेगा, आपने क्या करना है नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है और आपकी जो ड्राइव है वो क्रिएट हो जाएगी, यानी कि जो Partition है वो आप इसको कंप्लीट कर लेंगे। और आपकी जो ड्राइव है इसका ड्राइव लेटर भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, आप क्या रखना चाहते हैं। तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट पर रखता हूँ और नेक्स्ट करेंगे।
और नेक्स्ट करेंगे और फिनिश कर देंगे। तो सिंपल प्रोसेस है इसको करने का, तो हम देख सकते हैं डी और जी हमारे पास क्रिएट हो चुकी हैं। तो इसी तरह आप Hard Drive में भी कर सकते हैं, USB में भी कर सकते हैं, दोनों तरह से ही आप इसको कर सकते हैं। जस्ट हमने चंद सेकंड यहाँ पर वेट करना है और डी और जी इसको आपने राइट क्लिक करके फॉर्मेट करना है। यहाँ पर हमने ओके करेंगे। इसी तरह जी को भी राइट क्लिक करके फॉर्मेट कर लेंगे। तो जैसे ही हम फॉर्मेट करेंगे तो ये तमाम ड्राइव जो है रिमूव हो जाएगी, फॉर्मेट हो जाएगी। ओके करेंगे तो बॉटम में हम देख भी सकते हैं फॉर्मेटिंग, यानी कि प्रोसेस कंटिन्यू है। हमने जस्ट यहाँ पर चंद सेकंड वेट करना है। फॉर्मेटिंग प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद माई कंप्यूटर पर डबल क्लिक करके हमने अपने माई कंप्यूटर को ओपन करना है या दिस पीसी को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं न्यू वॉल्यूम डी और जी को, यानी कि जो हमारी फ्लैश ड्राइव या Hard Drive है वो दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। इस बॉक्स को हमने सिंपल मिनिमाइज़ करना है। मिनिमाइज़ करने के बाद अब अगर आप इसको नहीं करना चाहते तो आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करके इस वॉल्यूम को डिलीट करना है। तो जैसे ही इसको डिलीट करेंगे अनलोकेटेड हो जाएगी। तो आपने डी को भी राइट क्लिक करके डिलीट वॉल्यूम कर देंगे और येस करेंगे। तो अनलोकेटेड ड्राइव हमारे पास अवेलेबल होगी। इसके ऊपर हमने राइट क्लिक करना है, न्यू सिंपल वॉल्यूम, इसको हमने सिंपल क्रिएट कर लेना है। नेक्स्ट करेंगे। सिंपल वही प्रोसेस रहेगा इसके लिए, दोबारा क्रिएट करने के लिए नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है आपने और एन टी एफ एस पर सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है, फिनिश करना है और चंद सेकंड वेट करेंगे। चंद सेकंड वेट करने के बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो ड्राइव है वो क्रिएट हो जाएगी। तो बैकग्राउंड में जो प्रोसेसिंग है वो कंटिन्यू है। जस्ट हमने चंद सेकंड वेट करना है तो ड्राइव लेटर जो है वो क्रिएट हो जाएगा, यानी कि ड्राइव वॉल्यूम जो है वो हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा। तो राइट साइड पर हम देख सकते हैं न्यू वॉल्यूम जी ये क्रिएट हो चुका है। तो जैसे ये क्रिएट हो जाए इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और मेन्यू में सिलेक्ट करेंगे फॉर्मेट और नेक्स्ट कर देंगे, ओके करेंगे और यहाँ पर इसको जैसे ही येस करेंगे ये फॉर्मेटिंग प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे इसको हम क्रिएट कर लेंगे इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसका जो ड्राइव लेटर है इसको चेंज कर देंगे या ड्राइव वॉल्यूम को इसको चेंज कर देंगे। राइट क्लिक करके इसको रीनेम करेंगे और USB टाइप कर देंगे या जो भी आप इसका नाम रखना चाहते हैं इजीली नाम रख सकते हैं। तो जैसे ये प्रोसेस कर लेंगे इस बॉक्स को क्लोज करेंगे और पीसी को रीस्टार्ट कर लेंगे।